Hello students, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल ppi tutorial में। Welcome to ppi tutorial. मैं साक्षी कुमारी आप सभी का स्वागत करती हूँ ppi tutorial में। और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आप paramedical की तैयारी कर रहे हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर करना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि आप सभी जानते हैं PPI means quality plus trust. हर साल हमारे पेड कोर्स और यूट्यूब से तैयारी कर बहुत सारे बच्चों को paramedical कोर्सेज में गवर्नमेंट सीट होता अलॉट होता आ रहा है। तो इस साल की इस साल आपकी बारी है। चलिए आज के इस क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट के इम्पॉर्टेंट क्लास में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं न्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। और हर साल इस टॉपिक के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे paramedical एग्जाम में। तो मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोग इस प्रैक्टिस सेट को अच्छे से समझें और सॉल्व करें। और हाँ, अगर इस चैनल से अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो जल्द से जल्द नीचे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करिए और बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए। तो चलिए आज के इस बेहतरीन क्लास को स्टार्ट करते हैं। Let's get started.
Guys, आज का जो हमारा वीडियो है ये जो है अब हम लोग इसमें देखेंगे एडजेक्टिव का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और ये है हमारा प्रैक्टिस सेट 2। आप लोग बिल्कुल अच्छे से देखिएगा गाइस। यहाँ तक आपको कोई भी डाउट हो, यहाँ कोई भी आप लोग जो स्टूडेंट्स न्यू हैं हमारे चैनल पर, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर ऑल का नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल से रोज़ आपको डेली लाइव क्लासेस हो रही हैं, कभी साइंस की, कभी जीके के क्लासेस हो रहे हैं, कभी इंग्लिश की। तो आप लोग इन सारे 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 प्रैक्टिस सेशंस को बहुत इम्पॉर्टेंटली कीजिए, क्योंकि आप लोग क्वेश्चंस को आप लोग रीड कर रहे हैं, आप लोग यहाँ समझ रहे हैं, यहाँ क्वेश्चंस के टाइप को देख रहे हैं, क्वेश्चन को कैसे ट्विस्ट किया जा रहा है वो देख रहे हैं। तो यहाँ आप लोग क्वेश्चन को देखने के बाद आप लोग आराम से वहाँ एग्ज़ाम में आप लोग सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि इंग्लिश से भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कभी एडजेक्टिव के आते हैं, कभी नाउन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसका भी हम लोगों ने प्रैक्टिस सेट करवाया है। तो आप लोग जो भी चैनल पर न्यू हैं वो पिछले वीडियोस को भी कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज का जो हमारा वीडियो है, मैं जैसे कि मैं पहले बताई, आज का जो है हमारा वीडियो वो है एडजेक्टिव का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। बिल्कुल सही, एडजेक्टिव। तो हम लोगों ने प्रैक्टिस सेट 1 को भी अच्छे से कंप्लीट किया था। प्रैक्टिस सेट 1 में हम लोगों ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर किए हैं और कुछ ट्रिक्स हैं जिसके थ्रू आप लोग एडजेक्टिव को आराम से क्लासीफाई कर सकते हो, कौन सा एडजेक्टिव है, कहाँ किसका यूज़ होगा, वो सारे मैंने करवाए हैं। ओके, तो आज हमारा सेशन चलेगा प्रैक्टिस सेट टू, वो भी किस सब्जेक्ट, किस टॉपिक को लेकर, तो पार्टिकुलर टॉपिक का नाम है एडजेक्टिव। ओके, तो चलिए नेक्स्ट हम, हम अपना क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो क्वेश्चंस देखते हैं। First, will you give me sugar. यहाँ पर आपका शुगर दिया हुआ है और शुगर के पहले आपको एक एडजेक्टिव लगाना है। ओके, तो यहाँ पर मैं क्वेश्चंस को पहले थ्रूली रीड कर रही हूँ, उसके बाद आपको चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, आप लोगों को अच्छे से वीडियो को देखना है। उसके बाद अपने आंसर्स को लाइव क्लास में चैट बॉक्स में आप लोग को रिप्लाई करना है कि आपका आंसर ए होगा, ऑप्शन बी होगा, सी होगा या डी होगा। और क्वेश्चंस को अच्छे से समझना है गाइस। हो सकता है इसमें से कुछ क्वेश्चंस आपके paramedical एग्जाम में डायरेक्ट टू डायरेक्ट आ जाए, या कहें तो कुछ कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाए। सो आप लोग को चैनल के, आ, हमारे channel PPI tutorial, that means quality and trust, trust हम भी आप पर कर रहे हैं, आप भी हम पर कर रहे हैं, और ये ट्रस्ट दोनों का, दोनों का एक दूसरे पर है। सो आप लोगों भी हम, हम लोग से हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, हम भी आप लोगों से जुड़े हुए हैं आज की इस लाइव क्लास में। आप लोग जितना हो सके उतने सारे अपने फ्रेंड्स को इन्फॉर्म कीजिए कि ppi tutorial पर रोज़ डेली लाइव क्लासेस हो रहे हैं और हम सभी स्टूडेंट्स को उसमें अटेंड करना है, देखना है कि किसका कितना क्वेश्चंस सही होता है, क्योंकि यहाँ पर आप लोग आंसर देंगे ए बी सी डी आराम से ऑप्शंस को देख करके। तो आप लोग जो भी स्टूडेंट्स न्यू हो गए उन्हें भी इन्फॉर्म कीजिएगा। ओके, तो अब मैं क्वेश्चंस को तो रीड कर दी हूँ, ऑप्शंस को रीड कर देती हूँ। आपका फर्स्ट ऑप्शन है सम, आपका सेकंड ऑप्शन है मच, आपका थर्ड ऑप्शन है एनी एंड आपका फोर्थ ऑप्शन है मेनी। ये चार ऑप्शंस हैं। आपको यहाँ पर एक एडजेक्टिव लगाना है, ओके, और यहाँ पर आपको शुगर दिया हुआ है। ओके, तो शुगर के पहले आपको एक एडजेक्टिव लगाना है। प्रैक्टिस सेशन टू चल रहा है, फर्स्ट वाले में भी ऐसे कुछ क्वेश्चंस आए हैं, तो जो स्टूडेंट्स फर्स्ट वाले को किए होंगे उससे तो बहुत ईजी समझ में आ रहा होगा। तो बस आप लोग फटाफट से इसका लाइव चैट में इसका आंसर कीजिए। क्वेश्चन नंबर वन का क्या होगा? Will you give me sugar, some sugar. वाह, बिल्कुल सही, आप लोग बहुत अच्छा चैट बॉक्स में रिप्लाई कर रहे हो गाइस, आप लोग बहुत अच्छे से आंसर करो। इसका आंसर क्वेश्चन नंबर वन का जो है आपका option A, that is some. यहाँ पर होगा सम, यानी कि यहाँ पर हम क्वेश्चंस को अगर हम फिर से रीड करें तो ये क्वेश्चन हो जाएगा, will you give me some sugar, क्या आप मुझे थोड़ी चीनी दे देंगे? ओके, क्वेश्चन आपको कोई डाउट है यहाँ तक? कुछ भी कुछ कुछ इस ऑप्शंस को आपको देखना है, ये चार ऑप्शंस में आपको एक आंसर सेलेक्ट करके यहाँ पर पुट करना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं फटाफट से। The boys did not make blanks noise. Okay, यहाँ पर आपको एडजेक्टिव भरना है। ओके, आपका फर्स्ट ऑप्शन है आपके स्क्रीन के सामने मच, ईच, आइदर, मेनी। ये चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं। आप लोग को चार ऑप्शन में एक आंसर अपना सेलेक्ट करके चैट बॉक्स में करना है। The boys did not make noise, ये चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं। The boys did not make noise में आपको चार ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है मच, फिर है ईच, फिर है आइदर, फिर है मेनी। ये चार ऑप्शंस हैं आपके स्क्रीन के सामने। आप लोग फटाफट से चैट बॉक्स में इसका आंसर कीजिए। बिल्कुल सही, मच। यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा M U C H. The boys did not make much noise. तो यहाँ पर अगर हम देखें तो क्वेश्चन नंबर टू का हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन ए, बिल्कुल सही। The boys did not make a make much noise. Okay, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करें। कोई डाउट? बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? There are blanks apples in the basket. Okay, आपका फर्स्ट ऑप्शन है नो, आपका सेकंड ऑप्शन है नॉट एनी, थर्ड ऑप्शन है नॉट और फोर्थ ऑप्शन है many. There are blanks apples in the basket. यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा? निगेटिव सेंस में लेना है आपको। देयर आर, चलिए आप लोग फटाफट से इसका आंसर कीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड का क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन सी होगा या ऑप्शन डी होगा? बिल्कुल सही, option A. There are no apples in the basket. Basket पे कोई भी एप्पल नहीं है। ठीक है, चलिए यहाँ तक कोई डाउट? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। क्वेश्चन कह रहा है ब्लैंक से यहाँ पर आपको एक एडजेक्टिव भरना है। Money she had was all stolen. अब स्टूडेंट्स को डाउट हो रहा होगा लिटिल, ए लिटिल और द लिटिल। तो जो भी स्टूडेंट्स न्यू हैं उन्हें तो डाउट हो रहा होगा, बट जो हमारे पिछले वीडियो को देख करके अभी सेकंड वीडियो देख रहे हैं उनको तो बिल्कुल डाउट नहीं होगा। क्या ये मैं बात सही बोल रही हूँ? नहीं, हाँ या ना? कमेंट बॉक्स में, चैट बॉक्स में रिप्लाई करिए। क्या जो स्टूडेंट्स पहले आ चुके थे लाइव क्लास में, जिन्होंने पिछला वीडियो देखा है, क्या उन्हें ये क्वेश्चन में कुछ भी डाउट लग रहा है? हाँ या ना? Question number four, हाँ, मुझे मालूम था कि अभी कोई डाउट नहीं है। तो स्टूडेंट्स जो न्यू हैं मैं उन्हें बता दूं, लिटिल का यूज़ हम लोग नगण्य जब हमारे पास कुछ ना के बराबर हो तब यूज़ करते हैं। ओके, ए लिटिल का यूज़ कुछ थोड़े मात्रा में है और द लिटिल मतलब बहुत ज़्यादा अमाउंट में था और वो मतलब थोड़े मात्रा में था, वो भी बहुत ज़्यादा था, थोड़े से ज़्यादा था। और फ्यू, फ्यू तो यहाँ पर कुछ और ही ऑप्शंस है, तो फ्यू के लिए भी हम लोग नगण्य मात्रा में यूज़ करते हैं। ओके, तो यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर क्या आंसर होगा, little, a little, the little या फ्यू। क्वेश्चन नंबर फोर का मनी के लिए, यानी उसका सारा पैसा ही तो छीना गया, स्टोलन हो गया, चोरी हो गया। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर फोर का जो है आंसर सी हो जाएगा, the little money she had, जितना भी जो भी मनी उसके पास था वाज ऑल स्टोलन, वो सारा चोरी हो गया। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर का सी हो जाएगा। यहाँ आप लोग को कोई डाउट तो नहीं हो रहा है गाइस? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा सी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। यहाँ पे भी वही क्वेश्चन है, उसी तरह से यहाँ पर आपको एक एडजेक्टिव भरना है, men are free from faults. क्या सारे लोग फॉल्ट्स यानी गलतियों से फ्री हैं सारे आदमी? तो पहले मैं ऑप्शंस रीड कर दूँ। Okay, few, a few, the few, little. चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं, आप लोग को फटाफट से इसका आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या होगा?
फटाफट से, फ्यू होगा, ए फ्यू होगा, द फ्यू होगा या लिटिल होगा। Blanks men are free from faults, ये चार ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, few, a few, the few और लिटिल।
क्वेश्चन नंबर फाइव, अब आप लोग का बिल्कुल सही जा रहा है आंसर, बिल्कुल सही, ए फ्यू। यहाँ पर हो जाएगा a few men are free from faults, कुछ थोड़े ही आदमी जो है वो फॉल्ट्स से बिल्कुल फ्री है। ओके, कोई डाउट नहीं है क्वेश्चन नंबर फाइव तक में, यहाँ तक आप लोग बिल्कुल अच्छे से समझ गए होंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देयर वाज, यहाँ पर आपको एक एडजेक्टिव भरना है। Okay, milk in the pot, there was blank से एडजेक्टिव भरना है, milk in the pot, very few, little, very little और फ्यू। चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं, आप लोग फटाफट से इसका आंसर कीजिए कि यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। There was blanks milk in the pot.
ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने है, आप लोग फटाफट से इसका आंसर कीजिए। There was very little milk in the pot. यहाँ पर आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर किया है। यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, option C. Question number 6 का जो है ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Blanks the money has been stolen, ये क्वेश्चन है। Okay, blanks the money has been stolen. अब आप लोग फटाफट से इसका ये देखिए options, all, some, whole, few, चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं। फटाफट से इसका आंसर कीजिए कि इसका आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 7 में। चैट बॉक्स में आप लोग रिप्लाई करिए। और जो भी स्टूडेंट्स आप लोग परचेज नहीं किए हो कोर्स को, तो बिल्कुल कोर्स को परचेज करो। इतने अफोर्डेबल अमाउंट में आप लोगों का कोर्स परचेज करने का आपको पूरी paramedical की तैयारी हो जाएगी उसमें, तो इससे बेहतर क्या होगा। आप लोग कोर्स को परचेज करोगे, उससे आप लोग पहले तो थ्योरी को अच्छे से पढ़ लोगे। अगर बाई चांस थ्योरी से कोई क्वेश्चन अगर आ गया तो आप लोग तो वो अगर थ्योरी पढ़े हुए रहोगे तो वो तो सॉल्व कर लोगे। इसलिए हमारे चैनल से पेड कोर्स और हर साल बहुत सारे स्टूडेंट्स को गवर्नमेंट कॉलेज में कुछ paramedical कोर्सेज में सीट अलॉट होते ही है। तो आप लोग जो स्टूडेंट्स न्यू हैं या जो भी स्टूडेंट्स ओल्ड भी है लेकिन वो कोर्स को परचेज नहीं किए हैं, तो वो हमारे ppi tutorial जो आपके स्क्रीन पे शो होगा, आप लोग वहाँ से कोर्स का परचेज कैसे करना है ये सारे आपको सिस्टम्स पता चल जाएंगे। तो आप लोग कोर्स को बिल्कुल परचेज करो ताकि थ्योरी भी कंप्लीट हो और इधर तो आप लोग का सॉल्यूशन हो ही रहा है प्रैक्टिस सेट, तो आप इधर से भी कंप्लीट कर लो। सो, आप लोगों को कोर्स को भी परचेज करना बिल्कुल अफोर्डेबल अमाउंट है, आप लोग आराम से उसे परचेज करके अपनी तैयारी को और अच्छे कर सकते हो। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन कौन सा चल रहा था, 7, आप लोग बता दिए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 का ए, यहाँ पर ऑल होगा। Okay, all the money has been stolen. Question number 7 का जो है आपका ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी all the money has been stolen. Okay, कोई डाउट नहीं होना चाहिए क्वेश्चन नंबर 7 तक में आप लोगों को। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 की ओर मूव किया जाए। आप लोग फटाफट से चैट बॉक्स में रिप्लाई कीजिए, क्या आप लोग का क्वेश्चन नंबर 7 तक में कोई भी डाउट है तो आप लोग अपना क्वेश्चन को पूछ लीजिए। नहीं है तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है, क्वेश्चन में आपको यहाँ पर एक एडजेक्टिव भरना है। Member has to sign this agreement.
एक एग्रीमेंट है और उस पर प्रत्येक मेंबर को, हर मेंबर को साइन करना है। ओके, तो मैं ऑप्शंस रीड कर दूं। ऑप्शन ए है ईच, ऑप्शन बी है आपका एवरी, ऑप्शन सी है आइदर और ऑप्शन डी है नाइदर। ये चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। आप लोग को फटाफट से क्वेश्चन नंबर एट में आंसर करना है कि इसका आंसर क्या होगा। <clears throat> Question number eight, blanks member has to sign this agreement. Question number eight का आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट से चैट बॉक्स में रिप्लाई करो गाइस। क्वेश्चन नंबर एट, बिल्कुल सही, every, every member has to sign this agreement. ये ऑप्शन जो है बी, यहाँ पर अगर हम देखें ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, बी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। Every member has to sign this agreement. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव किया जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लेते हैं हम लोग। Blanks side has won. Okay, ये क्वेश्चन है। ओके, अब मैं ऑप्शंस रीड कर दूं। आपके चार ऑप्शन है नीदर, ऑल, आइदर, ईच। चार ऑप्शंस में आपको एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। I am waiting, फटाफट से आंसर कीजिए चैट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? अच्छे से देखिए, ब्लैंक्स यहाँ पर आपको एक एडजेक्टिव भरना है। <clears throat> बिल्कुल सही, आइदर। आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हो गाइस, इसी तरह से कॉन्सेंट्रेट रहो, आंसर्स को पुट करो, कौन सा आंसर होगा देखते हैं। ओके, बहुत अच्छे से आप लोग कर रहे हो। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, आइदर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन हो रहा है देयर इज नॉट वाटर के पहले आपको लगाना है adjective, water in the well. यह है आपका क्वेश्चन। अभी आप लोग फटाफट से ऑप्शंस देख लो, much, many, all, whole. Okay, ये चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने है। आप लोग को फटाफट से इसका चैट बॉक्स में रिप्लाई करना है कि कौन सा आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर टेन का जी, वाटर के हिसाब से ही आपको यहाँ पर एडजेक्टिव लगाना है। There is not blanks water in the well. तो यहाँ पर आपका ऑप्शंस कौन सा सही हो जाएगा? बिल्कुल सही, मच। यहाँ पर जो हो जाएगा there is not much water in the well. ये चार ऑप्शंस में आपका क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर कौन सा हो जाएगा?
बिल्कुल सही, ऑप्शन ए। यहाँ पर जो है ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लेते हैं। प्लीज़ गिव मी, यहाँ पर आपको एडजेक्टिव भरना है, मोर राइस। ओके, ये क्वेश्चन है, please give me blanks more rice. Okay, चलिए आपका ऑप्शन है आपके स्क्रीन के सामने some, much, any, more. Okay, ये है आपका ऑप्शन। आप लोग फटाफट से इसका आंसर कीजिए कि इसका आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का। प्लीज गिव मी ब्लैंक्स है, यहाँ पर आपको एडजेक्टिव भरना है, more rice. Please give me some, much, any, more. Options आपके स्क्रीन के सामने हैं, आप लोग इसका आंसर कीजिए। Please give me blanks more rice के पहले आप लोग कौन सा यूज करोगे? क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल सही, क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर है। Please give me some more rice. Okay, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए जो है क्या है? Some. Please give me some more rice, यहाँ पर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन हो जाएगा ए। तो यहाँ पर आपको यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर मूव किया जाए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी बहुत ईजी है। हाउ, यहाँ पर आपको एडजेक्टिव भरना है। Okay, students are there in the class, ये है क्वेश्चन। आपका ऑप्शंस मैं रीड कर दूं। आपका फर्स्ट ऑप्शन है मच, आपका सेकंड ऑप्शन है ऑल, आपका थर्ड ऑप्शन है मेनी, आपका फोर्थ ऑप्शन है सम। ये तो general knowledge, general I think बच्चा में कन्वर्सेशन के लिए हम लोग को ये सिखाया जाता था। हर स्टूडेंट से पूछा जाता है क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पर आपका first option much, all, many, some. बहुत इजी क्वेश्चन है, आप लोग फटाफट से एडजेक्टिव लगाइए। यहाँ देखिए गाइस कितना इजी क्वेश्चन है। अगर हम देखें तो ये बहुत ही बेसिक सा कॉन्वर्सेशन का सवाल है। तो अगर हम लोग अच्छे से ध्यान में है तो ये ऑप्शंस तो एकदम फटाफट से क्लियर हो जाएंगे। बस इजी क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया है, अब इसका आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का बिल्कुल सही मेनी। यहाँ पर जो है हाउ मेनी स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? मेनी। क्या इसका आंसर मच होगा? नो, बिल्कुल नहीं, इसका मच आंसर नहीं हो जाएगा। ये प्लूरल है तो प्लूरल के लिए यहाँ यूज करेंगे मेनी का, और यहाँ पर आपका मेनी ऑप्शन में है, सो आपका ऑप्शन ए यहाँ पर गलत हो जाएगा, इसलिए आप लोग को ऑप्शन सी पे ध्यान देना है। कुछ स्टूडेंट्स ने ए को करेक्ट किया है लेकिन ए नहीं होगा। ओके, तो फिर से मैं क्लियर कर दूं इसका question, how
मेनी। ध्यान से देख लो आप लोग, जो स्टूडेंट्स ए बोल रहे थे तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर Ramesh has blanks a pen. ठीक है, ये क्वेश्चन है। अभी ऑप्शंस रीड कर दूं, no, not any, not all. Question number 13 में निगेटिव सेंस में देखना है यहाँ पर आपको। क्वेश्चन नंबर 13 का Ramesh has blanks a pen. फटाफट से चैट बॉक्स में रिप्लाई करिए। बिल्कुल सही, Ramesh has not a pen, उसके पास पेन नहीं है। ओके, यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर क्या हो जाएगा? सी। यहाँ पर जो है आपका आंसर सी हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यू हैव ब्लैंक्स, यहाँ पर आपको एडजेक्टिव भरना है मनी। ये चार ऑप्शंस आपके पहले मैं बता दूं, little, a little, the little, the few. आपको मनी के हिसाब से बनाना है किसका आंसर क्या हो जाएगा। बस यहाँ भी वही कॉन्सेप्ट यूज होगा, लिटिल ए लिटिल और द लिटिल वाला। फ्यू तो होगा ही नहीं यहाँ पे, द फ्यू नहीं होगा। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो कुछ ऑप्शंस जो है, कुछ, कुछ स्टूडेंट्स ऑप्शन ए दे रहे हैं तो कुछ स्टूडेंट्स जो है ऑप्शन बी रिप्लाई कर रहे हैं। अगर देखिए आपके पास मनी नहीं है या ना के बराबर है, यू हैव लिटिल मनी तो सही है, जब ना के मात्रा ना बन, ना के बराबर हो, लेकिन कुछ मनी हो, थोड़े पैसे हो आपके पास, तो you have a little money. तो यहाँ पर अगर हम देखें तो क्वेश्चन नंबर 14 का जो है आंसर वो ए भी सही है और बी भी सही है। यहाँ पर ए भी सही है और बी भी सही है, तो इसका आंसर दोनों सही है, तो बोथ आर करेक्ट। आप जिस हिसाब से सेंस लगाओ ये आंसर सही हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको यहाँ पर कुछ भरना है। Books are as popular as the Gita. Guys यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, गीता का जी मैंने कैपिटल लिखा है क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है और ये प्रॉपर थिंग, जैसे कि बुक का एक नेम है और नेम का फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है, तो ये मैं यहाँ पर बता दी हूँ। चलिए क्वेश्चन नंबर है आपका 15। तो यहाँ पर बताना है आपको कि फ्यू होगा, ए लिटिल होगा, फ्यू होगा, ए फ्यू होगा या द फ्यू होगा।
क्वेश्चन नंबर 15 में इसमें देखिए गाइस, अभी आप लोग बुक्स है तो ये क्लियर है कि लिटिल वाला चीज़ तो होगा नहीं, तो यहाँ पर आप लोग अच्छे से क्लियर हो सकता है कि यहाँ पर अब बचा कौन, फ्यू होगा, ए फ्यू होगा या द फ्यू। तो क्या गीता जो हमारा बुक है उसकी तरफ बहुत सारे बुक पॉपुलर है, थोड़ा है या ना के बराबर ही है, तो इसके लिए आप कौन सा यूज़ करोगे, फटाफट से चैट बॉक्स में रिप्लाई करो। बिल्कुल सही, ऑप्शन बी। यहाँ पर बहुत सारे अच्छे स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से रिप्लाई कर रहे हैं और उनका आंसर सही जा रहा है, ये बहुत अच्छी बात है। फ्यू बुक्स यानी कि एकदम ना के बराबर ही कुछ किताबें ही हैं जो कि गीता की जितनी, गीता जो हमारा बुक है उसकी तरह पॉपुलर है। ठीक है, यहाँ पर गीता बुक है, यहाँ पे कोई लड़की का नाम नहीं है, इसलिए आप लोग यहाँ पे गीता एक सेंस द बुक है, यहाँ पे देख लीजिए। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 16 की ओर मूव कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है देयर इज ब्लैंक से और यहाँ पे एक एडजेक्टिव भरना है, मिल्क टू प्रिपेयर टी। ठीक है, अभी ऑप्शंस में रीड कर दूं। फर्स्ट ऑप्शन है आपका very few, few, very little, a little. There is blanks milk to prepare tea. Question number 16 का आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट से आंसर कीजिए। क्वेश्चन नंबर 16 का बिल्कुल सही सी, वेरी लिटिल। 16 का आंसर सी हो जाएगा। There, there is very little milk to prepare tea. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, blanks institution has its own banner. Okay, blanks institution has its own banner, ये है। अभी ऑप्शंस आप रीड कर लो, ईच है, आइदर है, एवरी है और नाइदर है। फटाफट से चैट बॉक्स में इसका आंसर कीजिए कि क्वेश्चन नंबर 17 का कौन सा आंसर होगा। बिल्कुल सही, क्वेश्चन नंबर 17 का ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपका अगर कहूँ मैं तो each institution has its own banner. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 18, blanks of the students was honest. ये है क्वेश्चन, ऑप्शंस रीड कर दूं। फर्स्ट ऑप्शन है ईच, एवरी, आइदर, नाइदर।
Blanks of the students was honest. Question number 18 में अब यहाँ भी कुछ क्वेश्चन नंबर 18 में जो है वो कुछ स्टूडेंट सी दे रहे हैं और कुछ डी दे रहे हैं। तो यहाँ पर आपका बोथ आंसर राइट है, आइदर भी हो सकता है और नाइदर भी हो सकता है। ये, ये दोनों सेंस पे बिल्कुल सही आंसर कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 18 का सी भी हो जाएगा और डी भी हो जाएगा। आप कोई भी ऑप्शंस वहाँ राइट करके आओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, वो दोनों ऑप्शंस वाले को राइट मार्क्स भी मिलेंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की ओर मूव कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, I know blanks, यहाँ पे आपको एडजेक्टिव भरना है, बंगाली एंड लेस हिंदी। यहाँ पर वो जो भी है इसका ऑप्शन मैं पहले रीड कर दूं, फिर उसके बाद सेंस बताती हूँ। Little, a little, few, a few, ये चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं। अभी आप लोग को फटाफट से इसका आंसर करना है कि इसका आंसर क्या हुआ क्वेश्चन नंबर एट नाइनटीन में। I know Bengali less and less Hindi. First option है लिटिल का, सेकंड ऑप्शन है ए लिटिल का, फ्यू का और ए फ्यू का। तो देखिए गाइज, ये थोड़ा ही जानता है Bengali. I know a little, little तो नहीं होगा ना के बराबर, तो ये बेचारा हिंदी जानेगा, लेस हिंदी, तो यहाँ पर वो हिंदी से ज़्यादा जान रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। यहाँ पर I know little Bengali, little Bengali and less Hindi. Okay, तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 19 में ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 20 की ओर तरफ मूव कर रहे हैं। क्वेश्चन है there were trees on blanks side of the road. यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन है आइदर का, सेकंड ऑप्शन है ऑल का, थर्ड ऑप्शन है एवरी का और फोर्थ ऑप्शन है सम का। There were trees on blank side of the road. Question number 20 का आप लोग फटाफट से चैट बॉक्स में रिप्लाई करिए कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही, आइदर। यहाँ पर there were trees on either side of the road, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए जो है क्वेश्चन नंबर 20 का अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 20 का ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ तक आप लोगों को चैनल पर यहाँ जो लाइव क्लास चल रहा है यहाँ तक आप लोग को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव किया जाए। You have blanks more books to read. Options देख ले, सम, ऑल, एनी, होल।
You have blanks more books to read. Options मैंने आप लोग को बता दिए हैं, आप लोग फटाफट से चैट बॉक्स में इसका आंसर कीजिए कि इसका आंसर आपके हिसाब से कौन सा सही है। क्वेश्चन नंबर 20 का you have some more books to read, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा सम, यानी क्वेश्चन नंबर 20 का अगर हम बात करें तो ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 21 का। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 22 की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है यू कैन डू इट, यहाँ पे आपको ये है, ठीक है, यहाँ पे आपको एडजेक्टिव भरना है। ऑप्शंस रीड कर दूं। फर्स्ट ऑप्शन है नो, सेकंड ऑप्शन है नॉट एनी, नॉट और एनी। ये चार ऑप्शन स्क्रीन के सामने है, आप लोग को फटाफट से इसका आंसर करना है कि इसका आंसर क्या होगा। You can blanks do it, बिल्कुल सही, क्वेश्चन नंबर 22 का होगा you can not do it, तुम यह नहीं कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 22 का ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है there is blanks hope of his recovery. यहाँ पर क्वेश्चन मैं रीड कर दी हूँ। ऑप्शन है little, a little, the little और फ्यू। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये लिटिल और ए लिटिल द लिटिल वाले कॉन्सेप्ट से आ रहा है तो आप लोग को बहुत अच्छे से सॉल्व भी करना होगा और फटाक से करना होगा। इसमें तो अभी कोई डाउट ही नहीं है क्योंकि कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया आप लोग का। There is blanks hope of his recovery. आप लोगों का ये चैट बॉक्स का जब मैं देखती हूँ आंसर, सब लोग एकदम सही से आंसर कर रहे होते हैं तो बहुत अच्छा फील होता है गाइज। बिल्कुल सही, there is a little hope of his recovery. थोड़ा ही होप ना हो, हो सकता है, पूरा ही ना, ना की मात्रा में तो है नहीं, यहाँ पे थोड़ी सी होप है उसकी रिकवरी की। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 23 में आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, बिल्कुल सही ए लिटिल वाला। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा बी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है blanks a student has a pen and a book. ये क्वेश्चन है, आप लोग को अब ऑप्शंस में रीड कर दूं, ईच, एवरी, आइदर, नाइदर। चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं, आप लोग को फटाफट से इसका आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या होगा, फटाफट से रिप्लाई कीजिए अपने चैट बॉक्स में।
बिल्कुल सही, option A. Question number 24 का हो जाएगा ए, यानी each a student, each a student has a pen and a book. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर रहे हैं। ये है हमारे आज का लाइव क्लास का सबसे लास्ट क्वेश्चन। ओके, तो आप लोग को जो भी स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो को देख रहे हो, आज का जो हमारा क्लास कर रहे हो, आप लोगों को कैसा लग रहा है ये तो आप लोग को कमेंट बॉक्स में इसका फीडबैक देना होगा। ओके, अभी पहले मैं क्वेश्चन नंबर 25 को कंप्लीट करा रही हूँ, आप लोग देख लो question number 25। There are blanks pens on the table. Question ये है, ऑप्शंस मैं रीड कर देती हूँ, some, all, any, whole. Okay, options मैंने रीड कर दिया है, अभी आप लोग को चैट बॉक्स में इसका आंसर करना है।
क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर, 25 का आंसर क्या होगा, आप लोग फटाफट से इसका आंसर कर दीजिए। There are blanks pens on the table. बिल्कुल सही, some. There are some pens on the table. Option A जो है क्वेश्चन नंबर 25 का वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ तक कि आपने वीडियो को अच्छे से कंप्लीट किया। अब आप लोग का इतने देर में कोई भी च-, वीडियो है तो इसमें कोई भी डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं। ये हमारा चैनल जो है अभी ड-, डेली लाइव क्लासेस चल रहे हैं, इस पर आप लोग का आज का जो इंग्लिश का जो लाइव क्लास चला है वो चला है आप लोगों का एडजेक्टिव का। इसी तरह से हमारे चैनल पर आप लोग जुड़े रहिए। इसके बाद भी आपको वर्ब के मिलेंगे प्रैक्टिस सेट, एडवर्ब के मिलेंगे बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर हम बात करें प्रीपोजिशन तो प्रीपोजिशंस के भी आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। जब आप इन प्रैक्टिस सेट्स को कंप्लीट कर लोगे तो हमारा ग्रामर क्या है, बस ये parts of 8 parts of speech को अगर हम अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं तो हम लोगों का कोई दिक्कत ही नहीं होगा इंग्लिश में। तो अब हम लोग बात करेंगे जो स्टूडेंट्स थ्योरी नहीं पढ़ते हैं और डायरेक्ट हमारे प्रैक-, प्रैक्टिस सेशन को जुड़, से जुड़ते हैं तो उनके लिए भी अच्छी बात है। लेकिन अगर आप चैनल पर हमारे प-, पेड कोर्स से आप लोग पीपीआई चैनल से आप लोग इसका पेड कोर्स वाला ले लेंगे, परचेस कर लेंगे, तो इसके लिए आप लोग को बहुत अच्छा होगा। आप लोग थ्योरी भी कंप्लीट कर पाओगे और प्रैक्टिस भी कर पाओगे। इससे बेस्ट क्या होगा। और ऐसा भी नहीं है कि बहुत चार्जेस हैं paramedical तैयारी करने के लिए आप लोगों को बहुत सारे पैसे देने पड़ेंगे। नो, यहाँ तो बहुत अफोर्डेबल अमाउंट में, मिनिमम अमाउंट में आप लोगों का जितना हो सकता है हमारे विकास सर आप लोगों को वो परचेस करने के लिए आप लोगों को करवा रहे हैं, परचेस आप लोग कर सकते हैं। आप लोगों को व्हाट्सएप नंबर यहाँ जैसे आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है, आप लोग हमारे चैनल से उसके थ्रू हमारे कोर्स को परचेस भी कर सकते हैं। और वैसे जो स्टूडेंट्स प्रैक्टिस सेट कर रहे हो उनके लिए भी कोई बात नहीं, लेकिन हमारे चैनल से आप लोग पेड कोर्स को जब आप परचेस कर लोगे तो यहाँ से आपको बहुत सारे बेहतरीन टीचर्स से आपको तैयारी करवाई जाएगी। जैसे विकास सर भी खुद भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और थ्योरी को करवाते हैं पेड कोर्स में, तो वो सब का फ़ायदा आप उठा सकते हो। ओके, तो आज का हमारा जो वीडियो था वो यहीं पे कंप्लीट हो रहा है, लेकिन जो स्टूडेंट्स चैनल पर न्यू हैं वो चैनल से जुड़ जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी हमारे चैनल से वीडियो पोस्ट हो तो आप लोगों को वो वीडियोस आराम से मिल सके, आप लोग फटाफट से उसकी तैयारी कर सकते हो। आप लोग के पा-, paramedical एग्ज़ाम में वो सारे क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चंस डायरेक्ट भी आ सकते हैं और कुछ आपका क्वेश्चंस जो है कॉन्सेप्ट रिलेटेड रह सकता है। सो आप लोग इसी तरह से हमारे चैनल से जुड़े रहिए और ये वीडियोस को जो आप ये पूरा लाइव क्लास करते हो इसका फीडबैक दो कि कैसा लगा आपका वीडियो, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। इसके थ्रू हम लोगों को भी अच्छी खुशी होगी कि हाँ ये वीडियो ऐसा बना और ऐसे अच्छे स्टूडेंट्स ने एकदम अच्छे अच्छे कमेंट्स किए और इसका बहुत अच्छा लगता है। आप लोग जब लाइव क्लास में इतना अच्छे से आंसर करते हो तो हमें भी बहुत अच्छी खुशी होती है। सो, आज का जो है हमारा वीडियो यहीं कंप्लीट होता है। So thanks for watching.